नमस्कार दोस्तों, मणिपुर के हालात को जिस तरह से सरकार नजरअंदाज कर रही है और महिला कल्याण मंत्री स्मृति ईरानी भरी संसद में मणिपुर से पल्ला झाड़ते हुए विपक्ष को घेरने की कोशिश कर रही हैं, उससे अब Arnab Goswami जैसे पत्रकार भी भाजपा की बखिया उधेड़ने लगे हैं। अभी कुछ दिन पहले Arnab Goswami ने अपने शो में भाजपा की वोटअबाउटरी की पोल खोली थी। वहीं अब स्मृति ईरानी की संसद में ओवर एक्टिंग देखकर मोदी जी के परम भक्त Arnab Goswami भी बोलने लगे हैं कि भैया अब तो एक्टिंग बंद करो। अर्नब भी कह रहे हैं कि अब उन्हें भाजपा की असलियत दिखने लगी है। ये भाजपा अब पहले जैसी नहीं रही है। सरकार सब कुछ जनता के बारे में नहीं बल्कि राजनीति के बारे में सोचकर कर रही है। अर्नब ने अपने शो में डिबेट के दौरान भाजपा की बकिया उधेड़ते हुए कहा है, मुझे अब ये लगने लगा है कि वो बीजेपी नहीं रही जिसने निर्भया केस के दौरान इतना शोर मचाया था और केंद्र सरकार से इस्तीफा लेने की मांग की थी और सबने भाजपा के इस कदम की सराहना भी की थी, लेकिन मुझे लगता है कि ये बीजेपी बिल्कुल अलग बीजेपी है। मुझे साफ लग रहा है कि ये वो भाजपा है जिसने महिला आयोग को 34 दिन तक इस मुद्दे पर शिकायत दर्ज करने की अनदेखी करने का आदेश दिया। ये वो बीजेपी है जिसकी सरकार ने महिलाओं की निर्वस्त्र परेड करवाई और रिस्पांस देने में 77 दिन लगा दिए। ये वो बीजेपी है जिसकी सरकार में पुलिस ने महिलाओं को भीड़ के हवाले कर दिया ताकि उनका गैंगरेप हो सके और उन्हें निर्वस्त्र परेड करवाया जा सके। ये वो बीजेपी है जिसकी मौजूदगी में ये सब कुछ हुआ, लेकिन फिर भी उसने एक भी पुलिस ऑफिसर से पूछताछ करना जरूरी नहीं समझा। ये वो बीजेपी है जो कहती है कि ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है, लेकिन उनको इस बात का एहसास नहीं है कि बीरेन्द्र सिंह को मुख्यमंत्री बनाए रखना राज्य और देश दोनों की सुरक्षा को खतरे में डाल सकता है। और ये वो बीजेपी है जिसने इतने बड़े मुद्दे पर संसद सत्र की शाम पर ही पहली बार कुछ बयान दिया, क्योंकि उन्हें डर है कि ये उन्हें राजनीतिक तौर पर नुकसान पहुंचा सकता है। अगर कोई संसद सत्र ना होता, अगर यहाँ कोई राजनीतिक शर्मिंदगी की बात नहीं होती, तो अब तक कोई एक्शन नहीं लिया जाता। ऐसे में इस मुद्दे को लेकर ये उनकी गंभीरता की परीक्षा है। अगर आप सच में गंभीर हैं तो राष्ट्रपति शासन लागू कीजिए। दोस्तों, जिस तरह से अर्नब ने भाजपा को खरी-खोटी सुनाई है और खुलकर सवाल पूछ डाले हैं, उसे देखकर अगर आपको ये लग रहा है कि अर्नब का हृदय परिवर्तन हो गया है और अचानक से उन्हें पत्रकारिता धर्म याद आ गया है, वो बदल गए हैं, तो जरा रुक जाइए। आप जैसा सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है। अर्नब का कोई हृदय परिवर्तन नहीं हुआ है। दरअसल मणिपुर पर Arnab Goswami का बोलना उनके खुद के लिए एक बहुत बड़ी मजबूरी है। अगर वो मणिपुर पर मोदी का विरोध नहीं करेंगे तो अर्नब को कोई नहीं देखेगा, उनकी दुकान बंद हो जाएगी। चलिए उसका कारण भी हम आपको बता देते हैं। दरअसल ज्यादातर नॉर्थ ईस्ट और साउथ के लोग इंग्लिश बोलने वाले हैं और इंग्लिश news चैनल ही देखते हैं। इन लोगों को हिंदी कुछ कम ही समझ में आती है और इसीलिए ये लोग हिंदी भाषी चैनल्स कम देखते हैं। रही बात Arnab Goswami की, तो अर्नब पहले से ही इंग्लिश में डिबेट करते रहे हैं और इंग्लिश चैनल देखने वाले उनके दर्शक भी हैं पहले से ही।
इसलिए मणिपुर पर बीजेपी सरकार के खिलाफ अर्नब खुलकर बोल रहे हैं, क्योंकि अगर अर्नब ऐसा नहीं करते हैं तो उनके दर्शक उनसे कट जाएंगे। इसीलिए दोस्तों अर्नब की मजबूरी है बीजेपी को कोसना और मणिपुर मामले पर अपने आप को सेक्युलर दिखाना, वरना जो बीजेपी सरकार के एंटी खबरें चलाना पसंद ही नहीं करते थे वो अचानक बीजेपी के विरोध में कैसे खड़े हो गए, कैसे सवाल पूछने लगे? ये सिर्फ अपनी दुकान बंद होने का डर है दोस्तों। आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरीद।